So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप आपको बहुत सारे लोग फेसबुक के आपके फ्रेंड हो गए या फिर आपके फेसबुक के फ्रेंड हो गए, तो कोई भी आपको फेसबुक पर टैग करते रहता है अपनी फ़ोटो और वो फ़ोटो आपके प्रोफाइल में दिख जाती है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ उसे कैसे रोके हैं। तो उससे पहले मैं आपको लाइव बताने वाला हूँ। तो जैसे कि यहाँ पर मैं फेसबुक का एक एप्लीकेशन दूसरा अकाउंट ओपन कर देता हूँ और यहाँ से मैं अपनी प्रोफाइल को यहाँ पर एक फ़ोटो पोस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने फ़ोटो पोस्ट की और मैं अपनी अपने मेन अकाउंट को यहाँ पर टैग कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने टैग कर दिया और फ़ोटो को पोस्ट कर दिया। तो यहाँ पर मेरी पोस्ट हो रही है। तो आप यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर देना। तो यहाँ पर मैंने पोस्ट डाली है और मैंने अपने मेरे मेन अकाउंट को यहाँ पर टैग कर दिया है। अब चलते हैं मेरे मेन अकाउंट के अंदर। तो यहाँ पर है मेरा मेन अकाउंट, तो मैं इसे ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद मैं प्रोफाइल में चला जाता हूँ। तो यहाँ पर है मेरी प्रोफाइल और यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे फ़ोटो टैग नहीं हुआ है। अभी अभी जो पोस्ट किया था वो मुझे टैग नहीं हुआ है। तो मैंने एक, एक सेटिंग एनेबल करके रखी है, सेटिंग चालू करके रखी है, उसके कारण मुझे कोई भी टैग करेगा तो वो मेरी प्रोफाइल के अंदर नहीं दिख जाएगा। तो ये पोस्ट, पोस्ट हमारे आ, यहाँ पर आ चुके हैं क्योंकि मैं फ्रेंड हूँ, लेकिन मेरी प्रोफाइल में आप यहाँ पर देख सकते हो पोस्ट नहीं है। तो मेरी प्रोफाइल की लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो अगर आप मुझे फेसबुक पर फ्रेंड नहीं हो तो सिंपली आप मुझे ऐड करके आप मेरी पोस्ट को मेरी पोस्ट देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप कर सकते हैं। तो सिंपली आपको थ्री लाइंस पर क्लिक कर देना है इस सेटिंग को चालू करने के लिए। थ्री लाइंस पर चल क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपली उस पर क्लिक करके नीचे सेटिंग्स वाला ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो आपको एक ऑप्शन मिलेगा टाइमलाइन एंड टैगिंग। तो सिंपली उस पर क्लिक करेंगे आप। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा who can post on your timeline. तो आपको सिंपली उस पर क्लिक करके फ्रेंड्स के अलावा सिर्फ ओनली मी कर देना है। तो सिंपली यहाँ पर मैंने ओनली मी कर दिया है, ऑलरेडी था मेरा। तो यहाँ पर आपको नीचे भी ऑप्शन मिलेगा who can see what other post on your timeline. तो इसको भी आपको ओनली मी ही कर देना है। सिंपली इसे ओनली मी ही रख देते हैं। अब नीचे जाना है आपको और यहाँ पर आप देख सकते हैं टैगिंग का ऑप्शन दिखाई देता है। टैगिंग में आपको यहाँ पर who can post you are tagged in over timeline. तो सिंपली उसको भी आपको ओनली मी ही रख देना है। ओनली मी रखने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आपको दिख रहा दे रहा है कि review tag people you add your before the appear on Facebook. तो सिंपली उसको भी आपको एनेबल कर देना है टैग रिव्यू को भी। और यहाँ पर आपको दिख रहा है कि नीचे वाला है उसको भी टाइमलाइन रिव्यू पे ऐड कर देना है। तो सिंपली उस पर क्लिक करने के बाद ये सारी सेटिंग्स हो जाएंगी और आपकी भी पोस्ट या कोई भी आपका दोस्त आपको टाइमलाइन पे टैग नहीं कर पाएगा। तो यही था वीडियो गाइज आज का। तो वीडियो कैसा लगा मुझे टाइम मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। आप मुझे मेरी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी मेरी फेसबुक आईडी की और मेरी इंस्टाग्राम आईडी की भी, तो मैं उस पर भी वीडियो बनाता रहता हूँ। तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में।